डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ Jyotish, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल Jyotish आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो है 5 June 2023 मंगलवार यानी कि ट्यूसडे के दैनिक राशिफल के बारे में। एक सामान्य विश्लेषण होता है, आपकी गाइडेंस के लिए राशिफल दिया जाता है और आपकी सुविधा के लिए राशिफल एक दिन पहले प्रदर्शित होता है। हर राशि के साथ दिन का उपाय भी बताया जाता है। राशिफल पर चलेंगे, लेकिन एक बार उससे पहले दिन के पंचांग पर संक्षिप्त सी नज़र डाल लेते हैं। पंचांग की तरफ बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, कमेंट बॉक्स में जय बजरंग बली अवश्य लिख कर जाएगा। पंचांग इस तरह से है, तिथि रहेगी तृतीया, नक्षत्र पूर्वाषाढ़, योग शुभ, करण वाणिज्य और वार रहेगा मंगलवार और कृष्ण पक्ष चल रहा है। सूर्य महाराज 9:57 AM पे उदय होके अस्त होंगे 7:09 PM पर। चंद्रमा धनु में रहेंगे, नक्षत्र रहेगा पूर्वाषाढ़ और सूर्य महाराज वृषभ में रहेंगे, नक्षत्र उनका रहेगा रोहिणी। विशेष मुहूर्तों की बात करते हैं। ब्रह्म मुहूर्त 4:03 AM से 4:44 AM, Abhijit मुहूर्त 11:53 AM से 12:48 PM और अमृत काल 6:51 PM से 8:19 PM। अशुभ मुहूर्त राहु काल 3:49 PM से 5:33 PM और गुलिक काल 12:21 PM से 2:05 PM। इन दोनों ही अशुभ मुहूर्तों में यदि आपको घर से निकलना है तो एक बार हनुमान बाहुक का पाठ करके ही घर से निकलिएगा। तो ये था पंचांग। चलेंगे राशिफल पर और शुरुआत करेंगे मेष के साथ। मेष, इच्छाओं पर थोड़ा कंट्रोल रखिएगा। आज इच्छाओं के कारण थोड़ी गड़बड़ हो सकती है। अपने मन को क्लियर रखना है। आज जीवन थोड़ा सा उथल पुथल भरा रहेगा, यानी कि अप्स एंड डाउन्स आते रहेंगे, सिचुएशन स्टेबल नहीं रहेगी। थोड़ा सा कंट्रोल करके रखिएगा। जैसे मैंने शुरू में ही कहा, इच्छाओं पर कंट्रोल ना होने के कारण प्रॉब्लम हो सकती है। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आ, कोई कार्य अटक रहा था, किसी की मदद से पूरा करने का प्रयास कीजिए। करियर, अगर आप हेल्थ केयर इंडस्ट्री में हैं, अच्छा दिन जाएगा। बिजनेस, यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉब्लम दिख रहा है, यहाँ पे आ, आपकी ही गलती से आपका नुकसान हो सकता है। लव लाइफ के हिसाब से वाणी में थोड़ी सौम्यता लाइए, मधुरता रखिएगा। वैवाहिक जीवन आज अच्छा नहीं दिख रहा, ऐसी चीज़ें सामने आ सकती हैं जो आपको पता नहीं थी, या फिर कुछ ऐसी चीज़ें हो सकती हैं जो अनिश्चितता लेकर आएगी। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, काफ़ी चीज़ें हैं जो आपको वेट करवा रही हैं और ये वेटिंग जो है वो फ्रस्ट्रेशन में कन्वर्ट होगा। सेहत के हिसाब से पेट के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका लाभ स्थान बली है, 11वां स्थान, तो ठीक है, लाभ प्राप्त होगा, लेकिन 11वां स्थान ही इच्छाओं का स्थान होता है, तो आज इच्छाएं बहुत वैसे ही स्ट्रांग दिख रही हैं, तो अपनी इच्छाओं पर बहुत नियंत्रण रखना है। आपके लिए उपाय ये है कि आपको हनुमान जी को दो सरसों के तेल के दिए अर्पण करके हनुमान चालीसा का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका 9, कलर है आपका वाइट, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। टॉरस, अत्यंत शुभ दिन है आज का। पैसा भी आएगा, काम भी बनेंगे, मान प्रतिष्ठा भी मिलेगी, दुश्मनों पर भी हावी रहेंगे। बहुत अच्छा दिन है आज का। आ, हाँ, बस एक चीज़ कहूँगा, कोई कमिटमेंट मत कर दीजिएगा। आज ऐसा लग रहा है कोई गलत कमिटमेंट कर देंगे जो आगे चलकर आप पर ही भारी पड़ेगी। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो कोई मौका अगर हाथ से निकल गया था वो आज वापस आ सकता है। करियर, अगर आप फैशन इंडस्ट्री से हैं तो अच्छा दिन जाएगा। बिजनेस, यहाँ पे कॉन्फिडेंस थोड़ा आज कम दिख रहा है। लव लाइफ के हिसाब से कम्युनिकेशन, डिटर्मिनेशन दोनों ही चीज़ों की कमी है। कम्युनिकेशन प्रॉब्लम होती है और ठीक करने का डिटर्मिनेशन भी नहीं होता, तो इस पर काम कीजिए। वैवाहिक जीवन, बहुत चीज़ें छिपाई जा रही हैं और दोनों ही साइड से ही हो रहा है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, ओवर कॉन्फिडेंस, सेहत, आंखों के रोग और इंजरी हो सकती है गिर के आज, जोड़ों का दर्द भी तंग करेगा। सर्वाष्टक में आपका दसवां स्थान बली है तो ठीक है, दिन बहुत अच्छा जाएगा आपका। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान जी की एक बार आरती करनी है। शुभ अंक है आपका वन, कलर है आपका व्हाइट, भाग्य प्रतिशत है अस्सी प्रतिशत। जेमिनाई मिथुन, ओवर थिंकिंग आज बहुत दिख रही है। दिन अच्छा है लेकिन ओवर थिंकिंग के कारण अपना ही नुकसान कराएंगे। नेगेटिव थॉट्स ज़्यादा आएंगे आज। ऐसा लग रहा है कि आ, ऐसी सिचुएशंस इमेजिन कर रहे हैं जिनका ना तो वास्तविकता से कोई लेना देना है, ना आपके जीवन से कोई लेना देना है, लेकिन बस सोचे जा रहे हैं, सोचे जा रहे हैं। इसके कारण आज का दिन जैसा मैंने कहा अच्छा दिख रहा है, लेकिन उसका लाभ नहीं उठा पाएंगे। आज बहुत सेंसिटिव भी रहेंगे, आपको लोगों की ऊर्जा बहुत प्रभावित कर जाएगी। इन्वेस्टमेंट नहीं कीजिएगा आज। आ, करियर के हिसाब से किसी क्रिएटिव फील्ड में है लाभ होगा। बिजनेस, नुकसान की भरपाई हो सकती है। लव लाइफ, प्रेजेंट में रहिएगा, ना ही फ्यूचर ना ही पास्ट। वैवाहिक जीवन, ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस मत रखिए, बल्कि अपने पार्ट लाइफ पार्टनर की एक्सपेक्टेशंस के बारे में सोचिए कि वो आपसे क्या एक्सपेक्ट करते हैं। ये अगर होने लग जाए ना तो वैवाहिक जीवन में जो आजकल इतनी प्रॉब्लम्स आती है वो ना आए, क्योंकि लोग एक्सपेक्ट तो बहुत करते हैं लेकिन अपने लाइफ पार्टनर के एक्सपेक्टेशंस पूरी करने के बारे में कोई नहीं सोचता। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, ठीक है दिन, लेकिन थोड़ा सा रिटेंशन पावर आपका कम हो रहा है, इस पर काम कीजिए। सेहत, हृदय संबंधित रोग है, दिक्कत होगी। सर्वाष्टक में आपका नवम भाव अत्यंत बली है तो ठीक है, आज का दिन आपके लिए अच्छा ही जाएगा। भाग्य स्थान का बलि होना यानी कि वैसे दिन ठीक है, लेकिन जो मैंने शुरू में बात कही ओवर थिंकिंग, वहाँ से बचना है। उपाय यह है कि आपको ओम हनुमते नमः मंत्र का 27 बार जाप करके बजरंग बली को किसी भी मिष्ठान का भोग लगाना है। शुभ अंक है आपका वन, कलर है आपका ब्लू, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। कर्क, ठीक ठाक सा दिन है। थोड़ी सी अपनी फिजिकल एनर्जी और फिजिकल हेल्थ दोनों पर ही ध्यान दीजिए, दोनों में कोई प्रॉब्लम दिख रही है। आज कॉन्फ्लिक्ट्स हो सकते हैं, वाद विवाद हो सकते हैं।
ऐसा लग रहा है कि हाथ में आती आती अपॉर्चुनिटीज़ निकल जाती हैं और ये बहुत बार हो रहा है। कभी-कभी ऐसा इसलिए होता है कि शायद नियति आपसे कुछ और करना चाहती है या करवाना चाहती है और आप कुछ और रास्ते पे जा रहे हैं, तो कभी-कभी नियति पर भी चीज़ें छोड़ देनी चाहिए। वैसा ही आपके साथ भी होता हुआ दिख रहा है। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। जहाँ अगर आपका कोई कानूनी कार्य अटक रहा था तो वो आज पूर्ण हो सकता है। जहाँ तक करियर की बात है, दिन ठीक ठाक है। अगर कम्युनिकेशन बेस्ड कार्य करते हैं लाभ होगा। बिजनेस के हिसाब से भी आज का दिन ठीक ही दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही ज़्यादा। कोई नया काम भी आ सकता है। लव लाइफ अट्रैक्शन बहुत रहेगी, इंटीमेसी बहुत रहेगी। वैवाहिक जीवन, यहाँ पर जजमेंटल कमेंट्स बिल्कुल मत कीजिएगा। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, हर चीज़ को कंट्रोल करने का प्रयास कर रहे हैं वो आप पर ही भारी पड़ सकता है। सेहत के हिसाब से पेट के रोग, सर्वाष्टक के हिसाब से आपका अष्टम भाव अत्यंत बली है। आज पैसा बिल्कुल मत किसी को दीजिएगा, उधार हो कैसे भी हो। आपके लिए उपाय यह है कि आपको बजरंग बली की एक बार आरती करनी है। शुभ अंक है आपका पाँच, कलर है आपका रेड, भाग्य प्रतिशत साठ प्रतिशत। सिंह लियो, बहुत शुभ दिन तो नहीं कहूँगा। ऐसा लग रहा है कि कुछ भी कंट्रोल में इस टाइम पे नहीं दिख रहा। पिछले दो तीन दिन से जो भी प्रयास कर रहे हैं अधिकतम में आ, सफलता नहीं प्राप्त हो रही और ऐसा लग रहा है कि जीवन की बागदौड़ ही हाथ में नहीं है। होता है कभी कभी सबके साथ ऐसा होता है। मैं यही कहूँगा कि आज के दिन को सरलता के साथ बिताना है। आज का दिन अनिश्चितता भरा रह सकता है। आज के दिन एक महत्वपूर्ण चीज़ है, आज थोड़े से एक्सीडेंट के आपके योग बन रहे हैं, संभल कर वाहन चलाइएगा या यात्रा कीजिएगा। तो दिन थोड़ा मिला जुला सा ही दिख रहा है। आ, मैं हमेशा कहता हूँ जब चीज़ें विरुद्ध जा रही हों तो एकदम सरल बन जाना चाहिए। वहाँ पे एक और चीज़ों को कॉम्प्लेक्स करेंगे तो और मुश्किलें मुश्किलें आपके लिए बढ़ जाएंगी। तो इन चीज़ों का ध्यान दीजिएगा। इन्वेस्टमेंट बिल्कुल मत कीजिएगा। कुछ नया सीखने का आज प्रयास कीजिएगा। करियर, अगर आप एंटरटेनमेंट से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं लाभ होगा। बिजनेस, अगर इन्वेस्टर्स ढूंढ रहे थे तो चीज़ें आगे बढ़ सकती हैं। लव लाइफ के हिसाब से आ, ऐसा लग रहा है कि शायद आपको अपने पार्टनर पे बहुत शक हो रहा है, विश्वास की कमी आज दिख रही है। वैवाहिक जीवन ठीक ठाक सा है सब कुछ, प्रॉब्लम्स थोड़ी बहुत सॉल्व हो सकती हैं। स्टूडेंट्स के हिसाब से अपनी मानसिक सेहत का ध्यान दीजिए। जहाँ तक सेहत की ही बात है, सर के रोग तंग करेंगे, एंग्जाइटी बहुत तंग करेगी। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका आ, सप्तम भाव अत्यंत बली है। थोड़ा सा अपने मेंटल हेल्थ पर आज आप काम कीजिएगा। आपके लिए उपाय ये है कि आपको हनुमान चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका नौ, कलर है वाइट, भाग्य प्रतिशत है सॉरी कलर है आपका ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है आपका सत्तर प्रतिशत। कन्या वर्गो, देखिए दिन तो ठीक ठाक सा है, बस एक ही चीज़ कहूँगा कि अपनी ऊर्जा पर कंट्रोल कीजिए। आज छोटी छोटी बातों पर गुस्सा आ जाएगा, फ्रस्ट्रेशन आ जाएगा और वो गुस्सा गलत लोगों पर निकाल देंगे। आज धन का लॉस हो सकता है तो धन संचय कीजिएगा।
कुछ रुकावटें भी थोड़ी बहुत आ सकती हैं, तो दिन मिला जुला सा है। अगर आप अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट के साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं, ये आपकी गलती है। कभी भी सेल्फ रिस्पेक्ट के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। करियर के हिसाब से थोड़ा शांत रहिएगा, दिन शांति भरा रखना है आपको। बिजनेस की जहाँ तक बात है, यहाँ पे कुछ बदलाव लाने पड़ेंगे और लग भी रहा है कि बदलाव आ रहे हैं, बस उनको समझने का प्रयास कीजिए। लव लाइफ सब कुछ अच्छा है, अच्छा है, पैशनेट दिन रहेगा। वैवाहिक जीवन भी आज का ठीक ही दिख रहा है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, ओवर थिंकिंग दिख रही है। सेहत के हिसाब से पेट के रोग, सर्वाष्टक के हिसाब से आपका छठा स्थान अत्यंत बली है, तो फ्रस्ट्रेशन तो दिख ही रही है। आपके लिए उपाय ये है कि आपको बजरंग बली की एक बार आरती करनी है। शुभ अंक है आपका वन, वन कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत है साठ प्रतिशत। तुला लिब्रा, दिन अच्छा है, कुछ नई शुरुआत करने जा रहे थे तो दिन अच्छा है। बस एक चीज़ कहूँगा, एक्साइटमेंट में मत आ जाइएगा, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि जो भी आप नई शुरुआत अपने जीवन में करने जा रहे हैं, शायद उसकी पूरी नॉलेज आपके पास नहीं है, आपने हर एंगल से चीज़ों को नहीं देखा। इस पर विचार कीजिएगा। वैसे आज का दिन अच्छा है, इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं, घर में भी खुशियाँ आ सकती है, कोई अच्छी न्यूज़ आ सकती है। करियर, अगर आप रियल एस्टेट फील्ड में है, लाभ होगा। बिजनेस के हिसाब से भी दिन अच्छा ही दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, यहाँ पे भी सब कुछ अच्छा है, बस कंपैरिजन्स मत कीजिएगा। सरलतापूर्ण दिन रखेंगे, अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन, सब कुछ भुलाकर एक नई शुरुआत करने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है, यानी कि प्रॉब्लम चल रही थी, एक नई शुरुआत वैवाहिक जीवन को देने के लिए बहुत अच्छा दिन है। स्टूडेंट्स, अगर आप थोड़ा सा क्रिएटिविटी अपने पढ़ने के तरीके में लाएंगे, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। सेहत के हिसाब से गले के रोग, सर्वाष्टक के हिसाब से आपका पंचम भाव अत्यंत बली है, तो ठीक है, दिन अच्छा है। बस थोड़ा सा ओवर थिंकिंग से बचना है और एक्साइटमेंट पर कंट्रोल करना है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान चालीसा का दो बार पाठ करके बजरंग बली को दो घी के दिए अर्पण करने हैं। शुभ अंक है आपका दो, कलर है आपका ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। वृश्चिक, कुछ भी बड़ा कार्य करने जा रहे हैं, निर्णय लेने जा रहे हैं, थोड़ा सा रुकिएगा। कभी कभी रिकंसीडर कर लेना चाहिए, एक बार दोबारा सोच लेना चाहिए। तो आज का दिन वैसा ही दिख रहा है। कुछ कानूनी संबंधित कार्य पूर्ण हो सकते हैं। गलत कमिटमेंट मत दीजिएगा किसी को आज, उसकी संभावना बन सकती है। वैसे भी कभी कभी ये लोग बहुत वृश्चिक वाले ओवर एक्साइटमेंट में, एंथुजियाज्म में कुछ ऐसी कमिटमेंट्स कर देते हैं जो बाद में पूरी नहीं कर पाते और फिर नुकसान झेलते हैं। वैसे आज का दिन ठीक ठाक सा है, इंट्यूशन अच्छी रहेगी, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। आ, आज यात्रा के भी आपके योग बन सकते हैं। जहाँ तक करियर की बात है, अगर आप कंसल्टेशन बेस्ड या फिर ह्यूमन रिसोर्स बेस्ड कुछ कार्य करते हैं, लाभ होगा। बिजनेस फाइनेंस बेस्ड कुछ कार्य है, लाभ होगा। लव लाइफ बहुत अच्छा दिन है। इवन नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए भी दिन अच्छा है। शुभता दिख रही है। वैवाहिक जीवन में जल्दबाजी के कारण प्रॉब्लम होगी। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, थोड़ा सा अपने इमोशंस पर कंट्रोल कीजिएगा। सेहत के हिसाब से चेस्ट की प्रॉब्लम, सर्वाष्टक के हिसाब से आपका चौथा स्थान अत्यंत बली है, तो ये बता रहा है कि आज का दिन आपके लिए ठीक ठाक जाएगा। थोड़ा सा इमोशनल सेंटिमेंट्स पर ध्यान दीजिएगा। आपके लिए उपाय ये है कि आपको हनुमान चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका सात, कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। नो, थोड़ा सा बच के रहेगा। आज आप पे गलत आरोप लगाए जा सकते हैं, कुछ लोग आपका नाम खराब करने का प्रयास कर सकते हैं, इन चीज़ों से बचना है। सेंसिटिव दिन रहेगा, ज़्यादा काम आ, मत कीजिएगा, अर्थात थोड़ा सा वर्क प्रेशर कम लीजिएगा, मल्टीटास्किंग से बचिएगा आज। इन्वेस्टमेंट भले ही कर सकते हैं। दिन का अंतिम भाग कुछ आपको अच्छा देकर जा सकता है, लेकिन शुरुआत बहुत अच्छी नहीं होगी। करियर के हिसाब से साथ मिलेगा आपको, कुछ कार्य आपके अपूर्ण रहे थे तो किसी की सहायता से आज पूर्ण हो सकते हैं। बिजनेस, अपनी इनसिक्योरिटीज़ पर काम कीजिए, बिजनेस की कमियों पर काम कीजिए। लव लाइफ तो ठीक ठाक दिख रही है, वैवाहिक जीवन भी ठीक ठाक है। दोनों में ही कहूँगा, रिलेशनशिप और वैवाहिक जीवन में पैसों की बात पर बहस हो सकती है, तो मत डिस्कस कीजिएगा आज। स्टूडेंट्स, ओवर कॉन्फिडेंस, सेहत, पेट के रोग, सर्वाष्टक, तीसरा स्थान अत्यंत बली है। अपने कम्युनिकेशन पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान चालीसा का एक बार पाठ करके बजरंग बली को फलों का भोग लगाना है। शुभ अंक है वन, कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। मकर, कैप्रिकॉर्न, प्रेजेंस ऑफ माइंड रखिएगा। आज थोड़ा सा टेस्टिंग सिचुएशंस हो सकती हैं जहाँ पे आपको, जैसा मैंने कहा, अपने प्रेजेंस ऑफ माइंड को दिखाना पड़ेगा। कुछ सीखने के लिए अच्छा दिन है, थोड़ा स्ट्रेस अवश्य रहेगा लेकिन हैंडल कर लेंगे। जो बदलाव लाने का सोचते हैं अपने जीवन में उस पर काम कीजिए। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। सेंसिटिव थोड़ा ज़्यादा रहेंगे आज, छोटी छोटी बातें हर्ट कर जाएंगी। करियर के हिसाब से बहुत शुभ दिन है, कार्य पूरे होंगे। बिजनेस, बिजनेस की नई चीज़ें आपको पता चलेंगी आज, तो अपने दिमाग को खुला रखिएगा। जहाँ तक करियर लव लाइफ की बात है, यहाँ पे थोड़ा सा कम बोलिएगा, छोटी छोटी बातों पर बहस हो सकती है। वैवाहिक जीवन, अंडरस्टैंडिंग की प्रॉब्लम दिख रही है आज। स्टूडेंट्स, बेसिक्स पर काम कीजिए, आगे बढ़े जा रहे हैं, पीछे का भूलते जा रहे हैं। सेहत के हिसाब से पेट के रोग, चेस्ट के रोग, सर्वाष्टक में आपका धन स्थान, दूसरा स्थान अत्यंत बली है, तो ठीक है दिन, धन तो आएगा। और ऐसा लग रहा है कि घर में भी कुछ खुशियाँ आ सकती हैं, जीवन में सकारात्मकता आ जाती हुई दिख रही है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको हनुमान चालीसा का एक बार पाठ करके बजरंग बली को खीर का भोग लगाना है। शुभ अंक है आपका आठ, कलर है ब्राउन, भाग्य प्रतिशत अस्सी प्रतिशत। कुंभ, बहुत अच्छा दिन दिख रहा है, घर में खुशी आएंगी, आपके लिए खुशी आएंगी। जो चिंताएं चल रही थी आज उनका निवारण हो सकता है, और इसके साथ ही जो नकारात्मकता पिछले कुछ दिनों से आ रही थी उसका भी अंत हो सकता है। बहुत अच्छा दिन है, लाभ उठाएगा। इन्वेस्टमेंट की जहाँ तक बात है कर सकते हैं। आपसे बस एक ही चीज़ कहूँगा, दिन बहुत अच्छा है, लेकिन बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनको इग्नोर कर रहे हैं और ये आगे चलकर सब मिलकर बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन सकती है। करियर की जहाँ तक बात है, अगर एजुकेशन फील्ड में है लाभ होगा। बिजनेस, अगर आप ग्रॉसरी से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं या फिर कंसल्टेशन बेस्ड कुछ भी आपका कार्य है, लाभ होगा। लव लाइफ अब बहुत अच्छा दिन है। अगर प्रॉब्लम चल रही थी आज आराम से चीज़ें सॉल्व हो सकती हैं। वैवाहिक जीवन थोड़ा अपने ऊपर फोकस कीजिएगा। स्टूडेंट्स के हिसाब से बहुत शुभ दिन है, बहुत ज़्यादा अच्छा दिन है। सेहत के हिसाब से आँखों की प्रॉब्लम और जोड़ों का दर्द, बाहर का खाना भी कष्टकारी हो सकता है। सर्वाष्टक के हिसाब से प्रथम सानी बलि है तो दिन अच्छा जाएगा। आपके लिए उपाय है कि आपको हनुमान चालीसा का एक बार पाठ करके बजरंग बली को फलों का भोग लगाना है। शुभ अंक आपका वन, कलर है आपका ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है अस्सी प्रतिशत। पाइसिस मीन, आज का दिन आपका वैसे तो देखिए ठीक ही दिख रहा है, बस थोड़ा सा अपने आप को फ्लेक्सिबल रखिएगा। अच्छा दिन है आज, जो भी आपके कार्य अटक रहे थे जल्दी से पूरे हो सकते हैं। आ, किसी प्रॉब्लम का, किसी लंबे समय से चलती आ रही प्रॉब्लम्स का आज अंत होता हुआ दिख रहा है और ऐसा लग रहा है कि जीवन आ, की कुछ बाधाएं जो आ रही थी वो दूर हो सकती हैं और एक नई डायरेक्शन दिख सकती है, मिल सकती है। इन्वेस्टमेंट बिल्कुल कर सकते हैं, ऊर्जा अच्छी रहेगी। करियर के हिसाब से भी दिन अच्छा दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही यहाँ पे। बिजनेस बहुत अच्छा दिन है, आइडियाज़ बहुत अच्छे आएंगे, लाभ हो सकता है। लव लाइफ के हिसाब से दिन तो बहुत शुभ है, बस ये कहूँगा कि अपनी ऊर्जा पर थोड़ा, एक दूसरे की ऊर्जा को समझने पर थोड़ा काम कीजिएगा। वैवाहिक जीवन ऐसा लग रहा है कि बाहरी तत्व बहुत तंग कर रहे हैं और इन्फ्लुएंस बहुत कर रहे हैं। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, अच्छा दिन है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही, बल्कि बहुत कॉम्पिटिटिव स्पिरिट रहेगी। कोई एग्ज़ाम है आपका बहुत अच्छा करेंगे। सेहत, सेहत आज की अच्छी है। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका बारहवां स्थान अत्यंत बली है और खर्चे आज थोड़े बढ़ सकते हैं। थोड़ा सा आ, ऐसा खर्चा हो सकता है जो कंट्रोल में आपके नहीं, यानी कि अचानक से कोई खर्चा आ सकता है, लेकिन वो ऐसा खर्चा होगा जो आपके कंट्रोल में नहीं होगा, यानी कि करना ही पड़ेगा। आपके लिए उपाय ये है कि आपको हनुमान चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका आठ, कलर है आपका ब्लैक, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। तो यह था छः जून का राशिफल। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।